कि ना जाने कैसे कैसे ख्यालों में खोजाते थे हम, कोई डाट में देता था रोजाते थे हम, आस तो लिंद की गोलिया में खातर लिंद रही आती, पहले ते मा की लोरी में ही सोजाते थे हम, की मा ना होती तो वफा कौन करता, की मा ना होती तो वफा कौन करता, की ममता कहा थ आदा कौन करता हे बवाबा हरी की मा को सलामत हिकना वर्नां हमारी स्लामती की ऑड आ कि हैं चाहरनाई ने का ओच लंग सफिक एसिवाद कि मा की नहीं जाती कि मा की दुआ कभी खाली नहीं जाती और ये बात तो भगवान से भी टाली नहीं जाती कि बड़तन माज कर चार बेटों को पाल लेती है वो मा पर दुल्हा नाने पर उन चार बेटों से एक मा पाली नहीं है कि बताया है कि तेरे जीवन में खुशियां तमाम आएंगी तुले ले मा की दुआएं तेरे काम आएंगी तेरे जीवन में खुशिया तमाम आएंगी ऐसे नहीं आनद जब आएगा जब दोनों हाशी दे करोंगे ये भजन है राग नहीं मैं समझ नहीं उठा कि तरह है पारी वला के ओ मा ओ मा मा तूपा पारी वला के ओ मा ओ मा ओ मा ओ मा पारी वला के नहीं हाशी दे करेंजे हो अब सुनिये का सुनने वाली बात है माता है जन्म दाता माता ही जग चलाए होता है जब अंधेरा मारोश नी दिखाए उपकार हम पर मा का कैसे उतारा जाए नो महीन मुझे को रखा मैयाद दुख उठाए कि नो महीन तन के साचे में ढालती है मा फिर जन्म देती है हमको पालती है मा कि माने पैदा किया तो अपनी पहचान है मा हमारी तुम्हारी सब की भगवान है यह है मा की ममता यह है मा की ममता अब सुलिएगा किस्सा किस्स उसमें का जब एक घर से जवान बेटा कहीं दूर परदेश में जाता है तो घर वालों से फर्माईश आती है फर्माईश किस तरीके से सुनेगा जब कोई परदेश जाता है बेटा हाँ जब कोई परदेश जाता है बेटा हाजी कौन जाता है बेटा कि छोटा भाई केता है मेरे लिए मोटर कारी लाना और दुलहन केती है मेरे लिए प्यारी प्यारी सी सारी लाना अगर उस मा की बात अच्छी लिगे तो तौली बजागे जरू अश्यवाद देजएगा मगर मा कहती है मगर मा कहती है तू कुछ भी ना लाए मेरा लाल वापस मेरे घर को आए ये होती है मा की मुम का एक कहानी या करी है अगर आपके मर्जी हो तो सरादू कहानी मिलकपुर धाम की इवार प्रेम से चकारा बोलो बाबा महन राम की ऐसे नहीं पाव महन राम जी गतानों हाद ठागा मिलकपुर धाम में होली वाली दिनों मर बहुत बड़ा मेला लगता है मेली के घटना है कि छोटा बच्च अपनी मा से कहता है मा मुझे इस मेले में घूमने जाना है तो वो मा कहती है बेटा वो मेला बहुत बड़ा है तुखो जाएगा तो मेरा अले का बच्चा है मैं तुझे कैसे ले जाओ लेकिन वो बच्च अपनी मा के सामने जित चला देता है सुनेगा क्या होता है मिलकपुर धाम में मिला लगा हुआ भारी माउर बेटने की देखने की तैयारी निलहा दूला कर अपने लाल को सजाया है नजर ना लग जाए का जलू उसे लगाया है आने जलो वाए गादा मैं बूलुआ था अब तुझे समझ जाए निलहा दूला कर अपने लाल को सजाया है नजर ना लग जाए का जलू उसे लगाया है लाल को गोद लिये लाल को गोद लिये मा वो चलने लगी लाल को हस्ता देख ममका मा चलने लगी प्रईप्र क्या होता है सुनिएगा भीड़ जोरों की थी भीड़ जोरों की थी बच्चे का हाथ जूट गया इसी बीच में माता का साथ जूट गया की उसके बच्चे को एक औरत ने चुराया था बड़ी जालिव थी अपने घर में ही चुपाया था और आप सभी को पता है जब एक मा का लाल बिछड जाता है तो उस मा की रोरों कर की क्या हाला तो जाती है सुनेगा कि ढूंडते ढूंडते उस मा की आखे भर आई पो रोती दुख्यारी वापस अपने घर आई बच्चा चुर गया लेकिन उसे माँ बाबा मोहन राम पर यकीन था इबाद एक साल वो मिला जरूर आएगा और अगरे साल में अपने बच्चे को ढूंडने जरूर जांगी इबाद प्रेप से जिकारा बोलो बाबा मोहन राम की जैड कि बाद एक साल के वही मेला आया है लाल को ढूंडने माताने बगबड आया है वही ओरत उसी बच्चे को लेके आई थी कौन सी ओरत जिसने उसका बच्चा चुराया था वही ओरत उसी बच्चे को लेके आई थी जैसे हो अपना लाल बंसवर के लाई थी और वो मा असली मा अपने बच्चे को पहचा लेते और अपने पती से कहते हैं सुनेगा कि अपने पती से कहने लगी मुन्ना वो हमारा है कि छपट कर छीन दिया न सोचा न विचारा है अब दौनों माओं में लड़ाईयों हो रही है सुनिएगा किसरे से नकली मा कहने लगी नूरे नसर मेरा है असली मा कहने लगी असली पिशर मेरा है और फिर वहाँ पर उपस्तित भीड कहती है यदि बच्चा इसके पास है तो इसी का होगा तो असली मा से कहते हैं कि तू को इस बच्चे की पहचानी बता तो दोना माँ पहचानी बता रही है सुनेगा किना के लिए मा कहने लगी और छोड़ से मेरा दिल है असली मा कहने लगी इसके पीठ पर तिल है फिर वहाँ पर जो भीड कटी हो जाती है भीड को देखकर पुलिस वाले भाग कराते है और उस बच्चे को छिन करके ले जाते हैं सुनेगा क्या होता है शोर गुल सुनकर वहाँ पर पर पुलिस आई है बच्चे को ले करके उन दौनों को उसने छोड़ दिया तुम अदालत में आओ दौनों को ये हुप गुंदिया बच्चे को ले लिया और दौना माओं से कहती है कि दो दिन बार तुमारी कोट में तारीक है कोट में आ जानो उस बच्चे को ले जानो और जब वहां के जजज सहाब की पास फाइल पहुंसती है तो जजज सहाब बड़े घवरा जाते है कहते है कि वहां के जजज सहाब बड़े ही विद्वान रहे भगवान को शाक्षी मानकर जजज सहाब उस केश को शुरू कर देते हैं सुनिया क्या होता है कहा जजज सहाब ने इस बच्चे के टुकडे कर दो एक दो इसको एक इसकी जोली में धर दो ये सुनकर नकली मा खुश हो जाती है कि नकली मा कहने लगी की लाओ तलवार और जल्दी से टुकडे कर दो असली मा कहने लगी बाज के जोली भर दो ये बास सुनकर जज सहाब उस असली मा से कहते हैं कि अगर यह तीरा बच्चा नहीं तो इस बांज को दे दिया जाएगा तो असली मा रोर करके कहते है क्या कहती है अच्छी लेगे तो दुरू ताली बजा का शुवाद देना कि मुझे इसका गम नहीं कि दूर सितारा होगा मारो ना मेरे लाल को एक एहसान तुम्हारा होगा श्रमिन नवत्तर जी यह बात सुनकर सारी कछेरी छुप हो जाती है ज़के आप हमें आशु भराते है यह बात ही मात में जज सहाम ने खेले कर डाला नकली औरत को साथ साल जेल कर डाला हाजी कितने साल जेल कर डाली साथ साल यह होती है मा की ममता क्या होती है मा की ममता एक बार हाथ उठेंगे जिशन भीट पसंद आई है हाथ की मत करना ताली वजा कर यह मा की ममता यह है मा की ममता इसलिए कहता हूँ अपनी मा को मना किचिनी की अमाप पे भी हयात है उनके लिए कि सादू संदों ने भी बताया है चाहे कितनी ही भंडारे करा लो कितनी ही जगराते करा लो चाहे कितने बड़े भंडारे हो जाए अगर घर की मा उदास है तो उस मा को मराने से कोई फाइदा नहीं है इसलिए कहा है अपनी मा को मना वो मा मान जाएगी ऐसे लिए उठा के दिरो हाग तु लेले मा की दू आए तेरे खाब आएगी तेरे जीवन में खुशियां तमाम आएगी तेरे जीवन में खुशियां तमाम आएगी तु लेले मा की दू आएगी एक बार सब अपनी शुत्वाणी सुसु मा को यादे करते हो चलेंगे मजाग ने कर रगबर उठा के द्रोहा जिद जिसके प्रेम अपनी मा की भावना है उठा के किसी को जबरस्ती रही करूँ जिद जिसको ये भेट समझ मारी है जितनी भी भंडारे में बैटे हुए है हुए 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 है हुए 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 हुएcue सोन टैस्ट के सेट